Hello students, study medium channel में आपका स्वागत है।
अगर आप Paramedical की तैयारी कर रहे हो तो आपके लिए ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट। इसमें आपको पिछले 10 साल के जी के, Hindi, English, physics, chemistry, biology के सारे क्वेश्चंस देखने को मिल जाएंगे। playlist में चेक कीजिएगा, पसंद आए तो लाइक जरूर कीजिए। पहला क्वेश्चन है स्पॉट द करेक्ट स्पेलिंग, ठीक है। आपको चारों में से एक ही स्पेलिंग सही आपको दिख रही है और तीन गलत है, तो आपको उसको फाइंड आउट करना है। तो देखो इसमें से आपका जो करेक्ट स्पेल्ड हो जाएगा वो होगा ऑप्शन सी, ठीक है, P U S I double L A, ठीक है, N I M O U S. पहली बात देखो एम ओ यू एस सभी में कॉमन था तो एम ओ यू एस तो होगा, ठीक है, और इसके आगे एन आई, तो यहाँ तक आप देख सकते हो N I M O U S सभी में कॉमन था, तो यहाँ तक आपको नहीं देखना है। अब आपको देखना है P U double S I और यहाँ पे देखो P U single S I, तो आंसर में क्या हो जाएगा सिंगल एस, तो पी यू एस आई और डबल एल ए, और सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट था एल ए के बाद यहाँ पे देखो डबल एल ए, यहाँ पे जो एस है ना वो सिंगल होगा बट एल डबल हो जाएगा। ओके, बस यहीं आपको ध्यान देना, एस सिंगल होगा और एल डबल हो जाएगा, तो answer is option C. Okay, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। द इनडायरेक्ट नरेशन ऑफ, आपको इनडायरेक्ट नरेशन बताना है। She said you must not break. चलो नेक्स्ट क्वेश्चन से आपको इनडायरेक्ट नरेशन में आपको बताना है, ठीक है। She said you must not break your permission. तो नेक्स्ट क्वेश्चन से आपको इनडायरेक्ट नरेशन में आपको बताना है क्या होगा। She said you must not break your promise, तो इसका क्या हो जाएगा, she said to me that, यहाँ तक तो आपको समझ में आ रहा है, she said to me, she said to me सब में आ रहा है। तो उसके बाद जो हमारा ध्यान देने वाला सबसे चीज़ है ना वो है टेंस का एक्सिलरी वर्ब। देखो यहाँ पे मस्ट नॉट है, तो मस्ट नॉट जब कन्वर्ट होती है तो किस में कन्वर्ट होती है, आपको इस पे ज़्यादा ध्यान देना है। तो मस्ट नॉट जब चेंज होगी ना तो वो मस्ट नॉट ही रहेगी, मतलब उसको हम लोग दूसरे फॉर्म में नहीं चेंज कर सकते। ओके, और जब भी हम लोग मस्ट नॉट के बाद जो वर्ब रहती है उसको भी हम लोग वैसे के वैसे रख देते हैं, ठीक है। अब देखो इसमें क्या हो जाएगा, इसमें ज़्यादा से ज़्यादा आपको कुछ चेंज नहीं करना, इसमें आप देखो ज़्यादा चेंज नहीं करना। She told me that, okay, she said अगर करके छोड़ दिया जाए, she said के बाद अगर कम कॉमा रहे उसके बाद अगर छोड़ दिया जाए तो सेड कन्वर्ट हो जाता है टोल्ड में, she told me that, okay, comma के बाद डैट लगाते हैं यहाँ तो पता है। उसके बाद देख लो यू मतलब सी सेड यू, तो यहाँ पे यू कौन हो गया, हम, तो यू का हमने आई कर दिया, ठीक है, और बाकी वैसे का वैसे रख दिया। You must not break your promise, तो योर को हमने कर दिया माई, क्योंकि जो यू है वो आई में कन्वर्ट हो गया, तो I must not break my promise. समझ में आ गया? जो आपके फॉर्मेट में बोला गया वो आपको हमने रिप्लेस कर दिया खुद के साथ, और यू बिकम्स आई, तो जहाँ जहाँ यू था हमने वहाँ आई कर दिया, योर्स को मैंने माई कर दिया, तो I must not break my promise, ठीक है, और सेड का टोल्ड मी हो गया। बहुत ही सिंपल है। नेक्स्ट क्वेश्चन है the synonyms for bonafide. Bonafide को साइनोनियम्स बताना है। ऑनरेबल, जेन्युइन, वेल मेड या फिर रिमनरेबल, जो है ना, अ, बहुत ही मतलब ये ऑथेंटिक वर्ड्स हैं, द साइनोनियम्स ऑफ बोनाफाइड। तो इसका ऑथेंटिक आंसर हो जाएगा जेन्युइन। बोनाफाइड मीन्स होता है जेन्युइन, आपका जो एग्जैक्ट होता है ना, एग्जैक्ट डाटा वहीं बोनाफाइड में आपको दिखाया जाता है, तो genuine is the correct answer, bonafide. Next question है pick out the correct antonyms of among the words underline. यहाँ से आपको एंटोनियम्स आपको निकालना है, ठीक है। देखो question is extreme poverty had reduced them to a state of apathy. Okay, तो एंटोनियम्स फाइंड आउट करना है, क्या हो जाएगा, तो ऑप्शन आपके सामने है। तो इसका एंटोनियम्स अगर हम देखेंगे ना, एंथुसियाज्म, एंथुसियाज्म जो होती है वो यहाँ पे परफेक्ट सूट करेगा, एंथुसियाज्म, ठीक है। तो एंथुसियाज्म यहाँ पे हमारा प्रॉपर्टी यहाँ पे आएगी एंटोनियम्स के अकॉर्डिंग, तो आंसर इज ऑप्शन डी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है give one word which can be suitable, नहीं, substitute for one who desert for religion, ठीक है। मतलब यहाँ पे ओ डब्ल्यू एस आपको देखना है, one who desert his religion, तो इसका क्या हो जाएगा, ऑप्शन आपके सामने है। तो अगर हम इसका देखें तो हमें मिलेगा एपोस्टेट, ठीक है, एपोस्टेट। तो एपोस्टेट जो है ना ये सूटेबल वर्ड होगा, one who desert his religion, तो एपोस्टेट सूटेबल वर्ड इसमें सब्सटीट्यूट होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। व्हाट डज द आइटम, इस आइटम का मतलब बताना है। स्मेल अ रैट, ठीक है, स्मेल अ रैट मतलब एक चूहा स्मेल जो करता है उसका आपको मीनिंग बताना है। तो क्या हो जाएगा, to have reason to suspect, to talk boastfully, to talk unfairly, to discourage. तो करेक्ट आंसर हो जाएगा option A, to have reason to suspect. Okay, smell a rat, smell a rat means हो जाता है to have reason to suspect.
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। What is the meaning of the phrase to count upon, ठीक है, टू काउंट अपन का मीनिंग क्या हो जाएगा? To be grateful, to relax, to clean a thing, या फिर टू डिपेंड्स अपॉन। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा option D, to depends upon, ठीक है। टू काउंट अपॉन मीन्स हो जाएगा टू डिपेंड्स अपॉन, ये फ्रेज का मीनिंग है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, in the following sentence identify the underline clause, आपको क्लाउज आइडेंटिफाई करना है, ठीक है। Do they know where the road leads, इसमें क्या क्लाउज है? एडवर्ब, एडजेक्टिव या फिर नाउन सराउंडिंग या फिर नॉन ऑफ द एबव, क्या क्लाउज इसमें यूज हुआ है? तो अगर इसमें आप देखोगे तो नाउन सबऑर्डिनेट क्लाउज का यूज हुआ है, ठीक है, नाउन सबऑर्डिनेट क्लाउज का यूज हुआ है। Do they know where the road leads, इसमें नाउन सबऑर्डिनेट का यूज हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which one is the correct sentence, आपको सेंटेंस सही बताना कौन सा है। He said that earth was round, he said that earth is round, he said that earth has been round, none of the above. तो क्या हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर? देखो कभी भी यूनिवर्सल ट्रूथ में हम लोग पास्ट फॉर्मेट में नहीं करते, इसको आप याद रखना। जो भी यूनिवर्सल ट्रूथ होता है, जैसे कि आप कोई भी सत्य को झुटला नहीं सकते, जैसे कि पृथ्वी गोल है, पृथ्वी गोल है, ये एक यूनिवर्सल ट्रूथ है, इसको आप कभी भी चेंज नहीं कर सकते हो, इसीलिए आप इसके सेंटेंस को भी कभी चेंज नहीं कर सकते हो। मतलब यहाँ पे इसको पास्ट में नहीं कर सकते, फ्यूचर में नहीं कर सकते, इसका मीनिंग चेंज हो जाएगा ना। जैसे पृथ्वी गोल था, पृथ्वी गोल होगा, ऐसा मीनिंग नहीं हो सकता। पृथ्वी गोल है, गोल है तो गोल है, ठीक है। तो इसीलिए हम इसको हमेशा प्रेजेंट में लिखेंगे, earth is round, earth is round is the correct, ठीक है। He said that earth is round. Next question है, point out the active voice of the given sentence. इसमें आपको एक्टिव वॉइस को पॉइंट आउट करना है। The clown was being laughed at by them, इसमें आपको एक्टिव करना है, ठीक है। ये ऑलरेडी पैसिव में है, तो इसका आंसर क्या होगा, ऑप्शन आपके सामने है, देख लो। और इसका आंसर अगर आप देखोगे ना तो सबसे बेस्ट हो जाएगा इसका आंसर, हमें लग रहा है बी होगा। They were laughing at the clown. देखो कैसे होगा, एक्टिव में हमें कन्वर्ट करना है तो the clown was being laughed at by them, यहाँ पे बाय देम तो यहाँ से हमको स्टार्ट करना है, देम को हम कन्वर्ट करेंगे दे में, देम बन गया हमारा दे, ठीक है। अब देखो यहाँ पे लाफ्ट है, ये लाफ्ट दिख रहा है, ये भी थ्री है, ईडी लगा हुआ है देखो लाफ्ट में, वी थ्री है तो वी थ्री है मतलब ये पास्ट टेंस है, तो हमने यहाँ पे वेयर ले लिया। वेयर क्यों लिया? क्योंकि कंटिन्यूअस करना है। कंटिन्यूअस इसलिए करेंगे क्योंकि यहाँ पे आप देखो विंग है, है ना, वाज विंग है, तो वाज विंग से हमें पता चला ये कंटिन्यूअस में, और वाज बिकम वेयर, जब भी हमारा वाज दिया रहता है वो हमारा वेयर में कन्वर्ट हो जाता है। विंग के चलते वो कंटिन्यूअस हमें पता चल रही है, ठीक है। अगर विंग नहीं होता तो पता नहीं चलती वो कंटिन्यूअस है। तो जब भी कंटिन्यूअस में दिया रहता है तो वाज क्या हो जाता है, वेयर में चेंज हो जाता है, ठीक है। तो हमने यहाँ पे वेयर में चेंज कर दिया और विंग है मतलब वी फोर होगा, तो देखो लाफ का मैंने लाफिंग कर दिया, ये तो वी थ्री है, इससे पता चल रहा है कि ये हमारा पैसिव वॉइस है। लाफ का लाफिंग कर दिया। एट, एट तो रहेगा ही। अब हमारा जो आगे क्लाउन है उसको मैंने द क्लाउन कर दिया, एक पार्टिकुलर क्लाउन की बात हो रही है, द क्लाउन कर दिया। तो इस तरह से हमें देखना है कि जो वाज है उसका हमने वेयर कर दिया, विंग है मतलब कंटिन्यूसली, इसलिए लाफ्ट को हमने लाफिंग कर दिया, एट वैसे ही रह जाएगा, और क्लाउन को मैंने पार्टिकुलर कर दिया द क्लाउन। देखो यहाँ भी दिया गया था द क्लाउन, ठीक है, द क्लाउन ही था तो द क्लाउन मैंने वैसे ही रख दिया, और देम को स्टार्टिंग में मैंने दे कर दिया, बस सिंपल सा है। नेक्स्ट क्वेश्चन से fill in the blanks with preposition. She a priest innocent dash the crime of with in at. तो इसमें सिंपल सी बात है, ऑफ लगेगी, ठीक है, इनोसेंट ऑफ होता है, इनोसेंट ऑफ, ठीक है, तो यहाँ पे ऑफ फिट हो जाएगी। प्रीपोजिशन से आपको क्वेश्चंस बहुत देखने को मिलेंगे। देखो नेक्स्ट क्वेश्चंस में भी प्रीपोजिशन का ही खेला है। यहाँ पे क्या बोला गया, if you are ever recommending my name you should not hesitate to admit it. यहाँ पे जो टू है ना, इसको हम चेंज करेंगे फॉर में, या फिर टू ही रहने देंगे, या फिर विथ, या फिर अबाउट। तो इसका अगर हम देखेंगे तो ऑप्शन बी होगा, मतलब टू सही है, हमको टू ही रखना है, ठीक है। हेजिटेट टू होता है, हेजिटेट के साथ हम कुछ भी प्रीपोजिशन चेंज नहीं कर सकते, तो ये सही है, तो answer is option B. Next है ten pounds dash money, fill in the blanks space by choosing the right answer. Are a lot of, is the lot of, is a lot of, none of this. तो करेक्ट आंसर हो जाएगा option C, is a lot of, ठीक है, is a lot of, ten pounds is a lot of. यहाँ पे पाउंड्स हैं, आप ये देख सकते हो पाउंड्स हैं, एस लगा हुआ इसलिए हमने यहाँ पे इज लगाया, ठीक है, एस लगा हुआ इसलिए हमने इज लगाया। अ लॉट ऑफ, यहाँ पे लॉट्स नहीं लगाए मैंने, लॉट्स होता है लेकिन यहाँ पे एस नहीं होता तो एस है इसलिए हमने लॉट ऑफ लगाया, लॉट ऑफ, तो इज अ लॉट ऑफ, समझ में आ गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है one of my friend dash a fine collection of postage stamp. इसमें आपको क्या करना है, इसमें आपको एक वर्ड यहाँ पे फिट करना है, वो वर्ड हमारा एक्सिलरी वर्ब से होगा, तो हैज़, हैव, डू, हैव क्या लगेगा, तो देखो सिंपल सी बात है, ये टेंस को पहले पकड़ो, ये कौन सा टेंस है। देखो इस टेंस को पकड़ने का रूल है कलेक्शन ऑफ पोस्टेज, ठीक है। कलेक्शन ऑफ पोस्टेज से हमें ये पता चल रहा है कि ये हमारा प्रेजेंट टेंस है, ठीक है। तो हमें प्रेजेंट टेंस से पे ही काम करना पड़ेगा। और सबसे बड़ी बात है फ्रेंड्स, फ्रेंड्स, फ्रेंड्स हैं तो ये हमारा प्लूरल है और प्लूरल के लिए हम हैज़ यूज करेंगे। अगर ओनली फ्रेंड होता है, एस नहीं होता तो हम हैव का यूज करते, लेकिन यहाँ पे फ्रेंड्स हैं इसलिए हैज़ का यूज़ करेंगे, ठीक है। और हमें प्रेजेंट देखना नहीं है क्योंकि सारे ऑप्शन प्रेजेंट में ही दिए गए थे, तो प्रेजेंट चेक करने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन से fill in the blanks with gerund, ठीक है, जेरंड से आपको फिल करना है। He avoided dash her about his plants, तो प्रोवाइडिंग, गिविंग, सेलिंग, टेलिंग, अच्छा क्वेश्चन है, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी टेलिंग, ठीक है। He avoided telling her about his plan, अपने प्लान के बारे में वो कभी नहीं बताती, ठीक है। तो कैसा लगा?
वीडियो यहीं तक है, अगर पसंद आया तो लाइक कर दीजिएगा, अपने फ्रेंड के साथ शेयर कर दीजिएगा और सारे पार्ट देखना हो तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, आपको playlist का लिंक मिल जाएगा और चैनल को Subscribe जरूर कर दीजिएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thanks for watching.